Welcome crypto users, एक शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। जब भी हम मीम टोकन की बात करते हैं तो मीम टोकन में हम तगड़े कंपटीशन को देखते हुए कई बार मन में सवाल आता है कि यार pepe आगे जाएगा तो कभी सोचते हैं शिबा आगे बढ़ेगा, तो कभी बोंक या फिर डॉग या फ्लोकी आगे की तरफ जाएगा और नंबर वन पर ये मीम टोकन बन के उभरेगा। कई सवाल रहते हैं, इन्वेस्टर अलग अलग टाइप से सोचते हैं, अलग अलग टाइप की रिसर्च रहती है। आज के इस Video में हम pepe के ऊपर बात करने वाले हैं कि आखिर pepe का क्या नंबर ऑफ पोजीशन रह सकती है, जहां पर मीम टोकन के बीच तगड़ा कंपटीशन है तो pepe किस टाइप से प्रदर्शन कर सकता है। अगर हाल ही में pepe की अगर आप प्राइस को देखेंगे तो पाँच जीरो के साथ नाइन्टी टू के लेवल पर pepe आ चुका है, यानी कि काफ़ी कम दाम पर अभी वर्तमान में जो है pepe coin आपको मिलने आ, मिल रहा है। अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट ग्रोथ ये थी, उसके बावजूद यहाँ तक मार्केट गिरा है और अभी और मेरे हिसाब से आसार है कि गिर सकता है, क्योंकि btc में अभी वापस उनसाठ अट्ठावन हज़ार के लेवल पर btc आया है, लेकिन संभवतः ये है कि वापस इसको चुना है क्योंकि मार्केट में पंप एंड डंप का मूवमेंट लगातार चल रहा है और आने वाले समय में और भी इसी टाइप की गिरावट और पंपिंग आपको देखने को मिलेगी इस जुलाई मंथ और अगस्त वाले मंथ में। हालांकि एक प्राइस प्रेडिक्शन अगस्त में आया था जिसमें एक टॉप क्रिप्टो एनालिस्ट ने कहा था कि जो bitcoin है वो अक्टूबर में सॉरी अगस्त में एक लाख डॉलर के करीब रहेगा। हालांकि ऐसा अभी तो संभवतः लग नहीं रहा है कि एक लाख डॉलर के करीब रहे, लेकिन फिर भी समय है, कुछ भी हो सकता है। इन सबको देखते हुए pepe के क्या प्राइस प्रेडिक्शन है, क्या pepe में हम इन्वेस्ट करें सबसे ज़्यादा, क्या pepe अन्य मीम टोकन की तुलना में सबसे तेज़ी से बढ़ेगा, क्या pepe में इन्वेस्टमेंट हमारा सेफ है और एक तरीके से अच्छा Return देने वाला है। सभी सवाल है, सभी के जवाब इस Video में आपको मिलने वाले हैं। एंड तक वीडियो वॉच करना। देखिए वर्तमान की मैं बात करूँ तो pepe जो कॉइन है ना, pepe coin आपको काफ़ी कम दाम पे मिल रहा है। अगर आप एक रैली को यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो जो रैली थी वो चार जीरो के साथ सेवनटीन के लेवल तक पहुँच गई थी, यानी कि मार्केट यहाँ से यहाँ तक आया था, फिर यहाँ तक गिरा था और फिर यहाँ तक बढ़ा था। अब वही चीज़ें फिर से बन रही है, मार्केट यहाँ तक आ गया है और फिर से एक बाउंस बैक आएगा जो इस हाईएस्ट लेवल एटीएच को तोड़ने का मादा रख सकता है pepe में। और ये पॉसिबल है कि अक्टूबर के पहले ही हो जाए और अक्टूबर के बाद इस लेवल से आगे मार्केट सस्टेन करें। अगर हम इसको सही से दिशा को देखें तो एक ट्रेंड लाइन, एक पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है जो इस ट्रेंड लाइन से फॉलो करते करते आगे जा रहा है, जो बहुत आगे तक की संभावनाएं रख रहा है।
pepe को अगर आज आप खरीदते हैं ना तो pepe आपको 200% कम दाम पे मिल रहा है, क्योंकि अगर इस ATH और हाईएस्ट लेवल से देखें तो आज 200% तक का डाउनफॉल देखने को मिला है। ये pepe वही कॉइन है जो मीम टोकन में सबसे तेज़ी से बढ़ा था दूसरे नंबर पर डॉग के बाद। लगभग 800 से 900% का पंप फरवरी से लगा के इसने पिछले डेढ़ लास्ट डेढ़ महीने तक दे चुके था, लेकिन आज के कंडीशन में 500-600% ही रह गया है। अगर हम कैलकुलेशन करें तो वर्तमान में अगर pepe की प्राइस देखें तो ये प्राइस चल रही है। इस प्राइस में अगर हम 200% का प्रॉफिट मान के चलते हैं तो ये 18 का लेवल आता है चार जीरो के साथ। और अगर आप pepe को देखेंगे तो जो इसका ATH है वो 17 का लेवल है, ठीक है। तो लगभग 200% तक का डाउनफॉल देखने को मिला है। अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट जिस टाइप से अक्टूबर के बाद एक बुल रन देखने को दिखाएगा, बुल रन देखने को मिलेगा, और pepe से जिस टाइप से लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं। आजकल हो क्या रहा है या पहले से भी होता आया है, क्रिप्टो मार्केट में उस क्रिप्टो करेंसी पर ज़्यादा दाव लगते हैं जिस क्रिप्टो करेंसी में कहीं ना कहीं एक बड़े पंप के एक्सपेक्टेशन बनते हैं। लोग क्या है, भेड़ चाल जैसे चलते हैं। लोग जहां एक व्यक्ति जाता है वहीं दूसरे पर दूसरा भी चले जाता है। जो कॉइन सबसे तेज़ी से बढ़ता है ना उसमें और ज़्यादा पैसा आता है, और ज़्यादा वो बढ़ता है तेज़ी से। pepe में अगर आप फरवरी में देखें तो यही कुछ हुआ था, जैसे pepe बढ़ता गया बढ़ता गया, और अभी बीच में आपने देखा था मई मंथ में भी दूसरे कॉइन नीचे गिर रहे थे, लेकिन pepe तेज़ी से बढ़ रहा था और उसने ATH नया बनाया और पुराने ATH तोड़ा और यहाँ तक प्राइस पहुँची थी, ठीक है, मई मंथ में। वो तो अच्छा है कि जून महीने में थोड़ा सा मार्केट गिरा है जो हमें ख़रीदने का एक मौका मिला है, लेकिन मई मंथ में यही हुआ था। लोग क्या भेड़ चाल जैसे चलते हैं। pepe भले ही रिस्की कॉइन है, लेकिन उनको ये पता है कि pepe सबसे तेज़ी से बढ़ रहा है, चलो इसमें दाव लगाते हैं, जल्दी पैसा बनेगा। तो हर कोई शॉर्टकट पैसा कमाने के चक्कर में pepe में दाव लगा रहा है। वर्तमान के परिदृश्य से देखें तो संभावना यही है कि आने वाले समय में भी अगर pepe ने थोड़ी भी ग्रोथ दिखाई अन्य मीम टोकन की तुलना में तेज़ी की, तो pepe में उसी टाइप का इन्वेस्टमेंट फिर से आएगा और ज़बरदस्त आएगा। और अब ज़बरदस्त आने के पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि अब जो बढ़ेगा ना वो बुल रन में बढ़ेगा, क्योंकि हर कोई अक्टूबर के बाद बुल रन की उम्मीद में लगाए बैठा है और जितने भी बैरियर है वर्ल्ड वाइड क्रिप्टो के सामने वो सब हटने के चांसेस है। BTC के भी एक लाख डॉलर के नवंबर दिसंबर में जाने के आसार हैं। और जो हाल्विंग के बाद बुल रन हर बार आता है उसकी जो है कहानी पटकथा वो लगभग शुरू हो जाएगी अक्टू सॉरी अगस्त और सितंबर के बाद से। तो अक्टूबर के बाद मार्केट पीक पर रहने वाला है। और वैसे भी अगर आज की कंडीशन में देखें तो हर कोई नीचे की तरफ है, बहुत ज़्यादा बॉटम पर गिर गए हैं। तो जो व्हील्स है उनको एंट्री बनाने का भी ज़बरदस्ती यहाँ पर मौका मिल रहा है। जैसे व्हील्स की एंट्री स्टार्ट होती है, बाइंग करना वो चालू करते हैं, मार्केट अचानक से बढ़ना चालू हो जाएगा यहाँ से, और मार्केट से जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो Return मिलेगा। और ऐसे में pepe अगर तेज़ी से बढ़ा तो pepe पर वो Return और तेज़ी से बढ़ जाएगा।
यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर अगर हम pepe का ग्राफ देखें तो pepe में 200 परसेंट तक का तो अभी डाउनफॉल है। अगर pepe 500 परसेंट भी बढ़ जाता है इस रेंज से, वर्तमान बानवे पैंसठ की रेंज से, तो भी छियालीस चार जीरो के साथ के लेवल पर ये चले जाएगा 500 परसेंट के पंप के साथ। अगर हम इसमें 1000 पंप का एक्सपेक्टेशन रख लेते हैं तो 1000 पंप के साथ मार्केट जो वर्तमान में नाइन टू है, इसमें पाँच जीरो लगी है पॉइंट के बाद ये चार जीरो में कन्वर्ट हो जाएगी, सीधे 1000 परसेंट का पंप मिलेगा। अब डिपेंड करता है आप कितना प्रॉफिट कमाएंगे कि आपका इन्वेस्टमेंट कितना है। आप जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना ही ज़्यादा Return यहाँ पर आपको मिलने के चांसेस बनते हैं। और उम्मीद है कि pepe 1000 परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि हाल ही में हमने देखा है कि btc मात्र साठ परसेंट बढ़ा था, सिक्सटी परसेंट, उसके बावजूद pepe ने लगभग 1000 परसेंट तक का जो ग्राफ है वो अचीव करने का प्रयास किया था। और उस टाइम ना कोई बुल रन था, ना कोई इतनी बड़ी रैली थी मार्केट में, उसके बावजूद तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस टाइम pepe में अगर बुल रन स्टार्ट होता है अक्टूबर के बाद, पूरा क्रिप्टो मार्केट ग्रीन में जाता है, bitcoin एक लाख डॉलर के करीब जाता है जो कि 200 परसेंट तक का पंप देगा, तो उस लिहाज से pepe लगभग तीन से चार हज़ार के परसेंट का पंप निकाल सकता है, जो बहुत कम है, यानी कि मिनिमम चार हज़ार तीन हज़ार परसेंट का पंप, यानी कि उस एक्सपेक्टेशन से हम दो जीरो किल होते हुए यहाँ पर देख सकते हैं pepe पे। और आपको मैं बता दूं, ओवरऑल अगर हम आज की कंडीशन में देखें तो जो pepe है उसने सोलह हज़ार परसेंट का पंप दिया है। अभी कुछ समय पहले आठ हज़ार परसेंट का पंप था जब मार्केट यहाँ कुछ था जब, ठीक है, और अब सोलह हज़ार परसेंट का पंप है, तो इसमें अभी लाखों परसेंट के पंप के आने के एक्सपेक्टेशन हम मान सकते हैं। हालांकि सप्लाई ज़्यादा है तो थोड़ी उम्मीद कम रहेगी, लेकिन फिर भी एक अच्छा Return यहाँ पर मिलेगा। अब सपोज़ अगर आप दस हज़ार रुपये भी यहाँ पर इन्वेस्ट कर देते हैं ना, तो भी आपके पास हज़ारों नहीं लाखों रुपए की कमाई आप कर जाओगे, क्योंकि दस हज़ार परसेंट भी मार्केट बढ़ता है, बीस हज़ार या एक लाख परसेंट pepe बढ़ता है, तो अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट आपको पर Return आपको मिलेगा यहाँ पर। तो उम्मीद हम यही कर सकते हैं कि pepe इस बार भी इन्वेस्टरों की पहली पसंद बन सकता है, और वो अगर बनता है तो फिर pepe इस बार हज़ार की जगह तीन से चार हज़ार दस हज़ार परसेंट का पंप निकाल के दे सकता है, अगर सब इन्वेस्टर इसमें पहले जैसे ही फरवरी जैसी रैली में ही पागल हुए हैं तो। तो उम्मीद पर दुनिया टिकी है, उम्मीद करते ऐसा हो और आपने भी pepe ख़रीदा होगा, क्योंकि pepe क्या है, अचानक से बढ़ेगा अचानक से गिरेगा। अब देखो यहाँ तक पहुँचने के बाद यहीं तक आ गया है जहाँ से शुरुआत इसने करी थी। तो ये एक चीज़ है कि थोड़ा सा रिस्की कॉइन है, बट सभी कॉइन में गिरावट है, तो pepe में ज़्यादा ही कुछ गिरावट आई है, क्योंकि लोग जिस तेज़ी से को ख़रीदते हैं ना उसी तेज़ी से उसको बेचते भी है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी चाहिए। रिस्की कॉइन है, Return भी ज़्यादा है, जहाँ रिस्क कम वहाँ Return come. I hope video enjoy किया होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर लिखिए।